हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज आपके साथ एक और puffy sleeves की डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। बहुत ही आसान स्लीव्स है, biggners के लिए तो बहुत ही आसान है। ये देखिए इस तरीके से आपको जो भी स्लीव्स की लेंथ है, मैंने साढ़े आठ इंच की लेंथ ली हुई है लंबाई। बीच में मैंने एक गोल्डन कलर का कपड़ा यूज़ किया है, तो इसकी जो विड्थ है वो साढ़े छः इंच डबल में मतलब कि तेरह इंच होगी और लंबाई उसकी जो आपकी स्लीव्स की लेंथ है उतनी ही होगी। इस तरीके से मैंने ये दो पीस दो स्लीव्स के लिए ले रखे हैं। देखिए इस तरीके से आपको क्या करना है कि गोल्डन कपड़ा और एक सिंगल आपका जो भी स्लीव्स का कपड़ा ले लेना है। तभी आपको जो भी स्लीव्स का कपड़ा है कम भी पड़ता है तो भी बहुत अच्छे से ऐसी स्लीव्स बन जाएगी। तो इसको मैंने दो पार्ट में कर लिया है। जो मेन फैब्रिक है आपका उसको अभी आपको क्या करना है कि गोल्डन कपड़े को कट नहीं करना है, उसको सिंगल रखते हुए इस तरीके से आपको अटैच कर देना है। ठीक है, दोनों जो हाफ आपका स्लीव्स का कपड़ा है उसको वन साइड और दूसरे टुकड़े को भी वन साइड स्लीव्स को आपको अटैच कर देना है कपड़े को। ठीक है, इस तरीके से मैंने अटैच कर दिया है। एक फिनिशिंग वाली सिलाई भी आपको दोनों तरफ लगा देनी है। ये देखिए हमारी स्लीव में फिनिशिंग वाली सिलाई भी लग चुकी है जॉइंट्स में। अभी हम क्या करेंगे, इस तरीके से आपको एक सेंटर पॉइंट बना लेना है। देखिए इस तरीके से मैंने एक चौक से एक बीच में एक छोटा सा चौक से एक लाइन ड्रॉ कर दी है। तो इस तरीके से आपका एक सेंटर पॉइंट बन जाएगा। अभी आपको यहाँ से प्लेट्स बनानी है, मैनुअली बन जाएगी। मैंने एक पिन ही लगाया, बाद बाकी मैंने निकाल दिया है। इस तरीके से आप दोनों तरफ से एक एक प्लेट उठाएंगे और उसको बैलेंस करते हुए, कपड़ा चूँकि ये हार्ड है तो ये मतलब इधर इधर उधर डिसबैलेंस नहीं हुई है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से एक एक तरफ से एक प्लेट इधर से और एक प्लेट उधर से उठाते हुए प्लेट को पास पास लगाना है। एक के ऊपर एक रखी जाएगी प्लेट, इधर की प्लेट इधर और उधर की उधर, दोनों तरीके से इस तरीके से आप प्लेट लगा दीजिए। आप चाहें तो पिन से भी अटैच कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है, ये पहले लगाया था लेकिन मैंने उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप आराम से बना सकते हैं इसको। देखिए मैंने इसको इस तरीके से प्लेट लगा के और हल्का सा आपको बाद में प्रेस कर सकते हैं। मुझे प्रेस की भी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि ये कपड़ा हार्ड था, तो मैंने इस पर ना एक पिन से इसको अटैच कर दिया है। यहाँ प्लेट लगने के बाद ये आपका अटैच हो जाएगा, तो आपको सिलाई करने में दिक्कत नहीं होगी। अभी देखिए आप इस तरीके से इसको सिलाई कर दीजिए, नीचे की तरफ से ज्वाइंट कर दीजिए।
अभी हम इसकी इसकी cutting करेंगे स्लीव्स की। तो देखिए इस तरीके से आपको इसको डबल करके रखना है और मोहरी पे मैंने इसमें जो निशान लगाया है वो मोहरी पे पाँच इंच का निशान है। उसका डेढ़ इंच आपको मार्जिन देना है। यहाँ से साढ़े आठ इंच आप करीब ले लीजिए, साढ़े आठ इंच, क्योंकि साढ़े आठ नौ इंच का ही थर्टी सिक्स इंच का ब्लाउज़ है तो उस उस हिसाब से मैंने इसको साढ़े आठ इंच लिया हुआ है। साढ़े आठ इंच आप ले लीजिए, आधा इंच आपको ऊपर मिल जाएगा जब आप प्लेट्स लगाएंगे। यहाँ से आपको ढाई इंच लेना है और यहाँ से ये डेढ़ इंच लेंगे हम। इस तरीके से लेते हुए आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है आर्म होल की और यहाँ से हम इसको मोहरी की तरफ मिक्स मिला देंगे। अभी हम इसको कट कर देंगे जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारे पास। अभी हमने इसमें डीपनेस कट नहीं की है, गहराई जो होती है, क्योंकि मैं जब दोनों स्लीव्स बनाती हूँ फिर एक साथ रख के दोनों की cutting करती हूँ गहराई की, ताकि दोनों एक सी cutting हो, इधर उधर गड़बड़ ना हो। इसलिए मैंने ये देखिए यहाँ से आपको क्या करना है कि जो मैंने एक चौक का निशान एक्स्ट्रा हमारे पास फैब्रिक है ऊपर की तरफ, वो उतना हमने नौ इंच के बाद हमने जो बचा हुआ कपड़ा है उसको आधा इंच में सारी प्लेट को आधा से एक इंच में हमने इसको कन्वर्ट किया है। सारा इकट्ठा करके हमने छोटी छोटी सी प्लेट्स लगाई हैं, तो ये हमारा आधा से एक इंच में करीब हमारी पूरी प्लेट्स तैयार हो गई हैं। अब दो दो बार इसको रिवर्स करके सिलाई लगा दीजिए। देखिए हमारा ये पफ बन गया है। अभी हम क्या करेंगे कि मोहरी की तरफ एक कपड़ा लगा देंगे, तो जो बचा हुआ कपड़ा है उसी को मैंने यूज़ किया है। उल्टी की तरफ आपको रख के, बैक साइड रख के, और जो मेन फैब्रिक है जो आप लगाएंगे मोहरी की तरफ उसको भी उल्टा रखिएगा और इस तरीके से लगा दीजिए। अभी जो सिलाई किया हुआ कपड़ा उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर दीजिए, अंदर की तरफ मतलब दबा के एक सिलाई और लगा दीजिए तो ये सही से कपड़ा बैठ जाएगा। बाद में आपको क्या करना है कि मोहरी की तरफ एक फोल्ड फोल्ड करके एक फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देनी है। ये फिनिशिंग वाली सिलाई आपकी फ्रंट की तरफ आएगी। ये देखिए बन गई हमारी puffy sleeves. अभी मैंने इस पर एक बटन लगा दिया है। देखिए इस तरीके से हमारा ये puffy sleeves तैयार है। बहुत ही सुंदर सा बन गया है ये। मैंने इस पर बाद में इस बटन की जगह मैंने लेस यूज़ किया। तो यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फर्स्ट टाइम जो लोग आए हैं विज़िट कर रहे हैं वो भी सब्सक्राइब करें। Thank you so much.